मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में Rajasthan जीके के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। साथ ही रोजाना Rajasthan जीके के ऐसे important question की वीडियो पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको डेली Rajasthan जीके के important question के वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan का प्रथम हेरिटेज होटल कहाँ पे स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न, एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है कि Rajasthan का पहला हेरिटेज होटल किस जगह पे है। जल्दी से आप लोग आंसर बताइएगा। तो ये जोधपुर के अंदर है, अजीत भवन जोधपुर, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं, Rajasthan पर्यटन विकास निगम लिमिटेड की स्थापना कब हुई थी? Rajasthan पर्यटन विकास निगम लिमिटेड की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उन्यासी के अंदर, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं, गोविंद गुरु राष्ट्रीय जनजाति संग्रहालय की स्थापना से संबंधित आपको जगह बतानी है, कहाँ पे गोविंद गुरु राष्ट्रीय जनजाति संग्रहालय है। जल्दी से आप लोग आंसर बताइए और वीडियो के अंत में ईमानदारी से बताना कि 25 में से आपके कितने सही हुए। इससे आपकी प्रैक्टिस ही हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर कमेंट में बताना। तो गोविंद गुरु राष्ट्रीय जनजाति संग्रहालय है जो कि बांसवाड़ा के अंदर है, कहाँ पे? मानगढ़ धाम में, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं, Rajasthan में द्वितीय रोपवे कहाँ स्थापित किया गया? Rajasthan के अंदर दूसरा रोपवे जो कि कहाँ पे स्थापित किया गया था, किस जिले के अंदर? तो ये उदयपुर के अंदर है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं, Rajasthan में ढाई दिन का झोंपड़ा कहाँ पे है? बहुत इजी क्वेश्चन है लेकिन एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। देखिए ढाई दिन का झोंपड़ा इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसका निर्माण मात्र ढाई दिन में किया गया था और इसीलिए Rajasthan का एक प्रसिद्ध ढाई दिन का झोंपड़ा है जो कि अजमेर के अंदर है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, Rajasthan के किस क्षेत्र में होली के अवसर पर पुरुषों द्वारा वर्ताकार नृत्य हाथों में चंग लेके किया जाता है? Rajasthan के किस क्षेत्र में होली के मौके पे पुरुषों के द्वारा वर्ताकार नृत्य हाथों में चंग लेके किया जाता है? ये आपको नृत्य का नाम बताना है। शेखावटी, मारवाड़, मेवात या हाड़ौती, या कौन से भाग के अंदर, कौन से क्षेत्र के अंदर, Rajasthan के किस भाग में? तो शेखावटी क्षेत्र में जो ये नृत्य किया जाता है, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। यहाँ पे चंग नृत्य किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं, कौन सा नृत्य Rajasthan में फतेह फतेह कहते हुए किया जाता है? इस नृत्य के अंदर आपको फतेह फतेह बोलना होता है। तो Rajasthan के अंदर ऐसा कौन सा नृत्य है जिसके अंदर फतेह फतेह कहते हुए यह नृत्य किया जाता है? तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन बी अग्नि नृत्य। क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं, Rajasthan में पृथ्वीराज रासो की रचना किसने की थी? Rajasthan के अंदर पृथ्वीराज रासो की रचना की थी चंद बरदाई ने, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। और पृथ्वीराज विजय की रचना किसने की थी? आप देखते हैं कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं, Rajasthan में बीसलदेव रासो की रचना किसने की थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है कि Rajasthan के अंदर बीसलदेव रासो की जो रचना की थी वो नरपति नाहले ने की थी। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। वीडियो के अंत में आप सभी से एक important question पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर देना। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करते हैं, Rajasthan में हमीर रासो और हमीर महाकाव्य सॉरी हमीर काव्य की रचना किसने की थी? हमीर रासो और हमीर काव्य की जो रचना है वो किसके द्वारा की गई है? तो सारंग देव ने हमीर रासो और हमीर काव्य की रचना की थी। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, फारसी धर्म के लोग निम्न में से किस देवता की पूजा करते हैं? फारसी धर्म के जो लोग हैं वो किस धर्म सॉरी किस देवता की पूजा करते हैं? तो सूर्य और अग्नि की। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, मर्यादा पुरुषोत्तम राम को किसका अवतार माना जाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये प्रश्न एग्जाम में बन चुका है कि भगवान श्री राम को किसका अवतार माना जाता है? विष्णु जी का अवतार माना जाता है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, विसलदेव की वीरता, पराक्रम और राजमती के साथ प्रेम का वर्णन किस कवि ने अपनी कृति विसलदेव रासो में की थी? विसलदेव रासो की जो वीरता, पराक्रम और राजमती के साथ प्रेम का वर्णन किस कवि ने अपनी कृति विसलदेव रासो में की थी? नरपति नाहले ने। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, किस धर्म का प्रचार प्रसार Rajasthan में प्राचीन काल में अधिक हुआ था? किस धर्म का जो प्रचार या प्रसार जो है Rajasthan में प्राचीन काल में सबसे अधिक हुआ था? तो वैदिक धर्म का। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, इस्लाम धर्म का पवित्र ग्रंथ कौन सा है? इस्लाम धर्म का जो पवित्र ग्रंथ है आप सभी जानते हैं कुरान रहेगा। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, दलपति विजय द्वारा रचित ग्रंथ खुमान रासो में मेवाड़ के किस शासक की उपलब्धियों का वर्णन हुआ है? दलपति विजय के द्वारा रचित ग्रंथ का नाम है खुमान रासो, या फिर खुमान रासो की जो रचित किसने रचना की थी? दलपति विजय ने की थी। तो मेवाड़ के किस शासक की उपलब्धियों का इस जो है ग्रंथ के अंदर वर्णन किया गया है? तो महाराजा राज सिंह का। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, Rajasthan में कागज पे जो चित्र उकेरे जाते हैं उसे क्या कहा जाता है? Rajasthan में कागज पे जो चित्र कोरे जाते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें कहा जाता है पाना। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करें, कृष्ण भगत मीराबाई का मंदिर Rajasthan में कहाँ पे है? भगो सॉरी कृष्ण भगत मीराबाई का जो मंदिर है वो Rajasthan में किस जगह पे है, कौन से जिले के अंदर है? नागौर में, मेड़ता में? ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर 19 की बात करें, Rajasthan में तीजोत्सव का आयोजन किस जिले में होता है? Rajasthan के अंदर तीज उत्सव जो है किस जिले में मनाया जाता है, किस जिले का सबसे ज़्यादा फेमस है? पूरे भारत का जो है तीज उत्सव जो है जयपुर का फेमस है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 20 की बात करें, निम्न में से Rajasthan के किस जिले में दशहरा मेला लगता है? देखिए दशहरा मेला Rajasthan का नहीं पूरे भारत का बहुत प्रसिद्ध है, जो कि कोटा के अंदर लगता है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। अगर आपसे एग्जाम में सीधा सा पूछे कि Rajasthan में दशहरा का जो मेला वो किस जिले का प्रसिद्ध है, तो कोटा का रहेगा, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 21 की बात करें, Rajasthan में मारवाड़ उत्सव कहाँ पे मनाया जाता है? मेवाड़ उत्सव, मारवाड़ उत्सव दोनों इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना, एग्जाम में प्रश्न बन चुका है। तो Rajasthan में मारवाड़ उत्सव कहाँ पे मनाया जाता है, जो कि जोधपुर के अंदर, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 22 की बात करें, हमने बात की थी कि पृथ्वीराज रासो की बात की थी, अभी बात कर रहे हैं पृथ्वीराज विजय की ग्रंथ की रचना किसने की थी? चंद बरदाई आप जानते हैं पृथ्वीराज रासो। अभी हम बात करें पृथ्वीराज विजय जिसकी रचना की थी जानक ने, option B sorry option D इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 23 की बात करें, Rajasthan में वैष्णव धर्म का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ पे मिलता है? Rajasthan के अंदर वैष्णव धर्म का जो सबसे पहले उल्लेख है वो मिलता है गोसुंडी लेख के अंदर, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 24 की बात करें, थार महोत्सव उत्सव का आयोजन Rajasthan के किस जिले में होता है? थार महोत्सव का जो आयोजन है वो Rajasthan के बाड़मेर जिले में होता है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 25 की बात करें, कवि सूर्यमल मिश्रण की किस रचना में बूंदी के महाराजा राव सुरजन सिंह की उपलब्धियों का वर्णन किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना। कवि सूर्यमल मिश्रण की किस रचना में, रचना का आपको नाम बताना है, जिस रचना के अंदर बूंदी के महाराजा राव सुरजन सिंह की उपलब्धियों का वर्णन किया गया है, उसका नाम है वंश भास्कर। सीधा सा एग्जाम है प्रश्न बनेगा, वंश भास्कर के रचनाकार कौन है, जो कि सूर्यमल मिश्रण है। इसके अंदर किस महाराजा की उपलब्धियों का वर्णन है, तो राव सुरजन सिंह का, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। अभी हम बात करेंगे वीडियो के अंत में आप सभी से कि मोस्ट important question पूछा जा रहा है, देखते हैं कितने बच्चे सही इसका उत्तर दे पाते हैं। अगर आपको उत्तर नहीं पता तो भी आप लोग कोशिश कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ऊंट समारोह का आयोजन Rajasthan के किस जिले में होता है? ऊंट समारोह का जो आयोजन है वो Rajasthan के किस जिले में होता है? बीकानेर, बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर। इसका सही उत्तर आपको बताना है। ये भी बताना है कि 25 में से आपके कितने सही हुए, ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। किसी भी क्वेश्चन को लेकर कोई डाउट हो, राय या सुझाव देना हो, आप लोग कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर भी कर देना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। Thank you, best of luck, bye bye.